मैं Imran Saifi मोटिवेशनल टेक्नोलॉजी में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं दिल्ली और उत्तर प्रदेश के सभी नागरिकों के लिए बहुत ही बड़ी अपडेट और खुशखबरी की न्यूज़ में लेकर आज आया हूँ। हाँ दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे का निर्माण अभी कुछ परसेंट रह गया है और एक अप्रैल को दिल्ली-मेरठ एक्सप्रेसवे को चालू कर दिया गया था दोस्तों, लेकिन अभी तक इसका जो निर्माण है कुछ परसेंट अभी रह गया है और हमारी उत्तर प्रदेश की सरकार और दिल्ली सरकार ने ये फैसला मिलकर लिया है कि हम <clears throat> जो आज पूरे देश के अंदर कोरोना संकट चल रहा है, इस कारण वश जो है हम दिल्ली-मेरठ एक्सप्रेसवे को दो महीने के लिए जो जो नागरिक है, जो इस पर जो वाहन लेकर जा रहे हैं, उनका टोल टैक्स काटा जाता था। अब वो दो महीने के लिए बिल्कुल सभी दिल्ली वासियों के लिए और उत्तर प्रदेश के सभी नागरिकों के लिए सरकार ने फ्री कर दिया गया है। तो दोस्तों, ये बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। मैं आपको बता दूं कि चिपियाना आरओबी का निर्माण पूरे होने में अभी दो महीने बाकी लगेंगे। दो महीने के लिए इस एक्सप्रेसवे पर जो वाहन फराटेदार जो दौड़ रहे थे, एक अप्रैल को जब से ये चालू किया है तो एक अब इसमें सरकार ने ये निर्णय लिया है कि जो काम अभी टोल, टोल प्लाजा का भी अभी इसके अंदर कुछ परसेंट काम अभी रह गया है और जो कोरोना संकट अब इस वक्त चल रहा है उसी को देखते हुए सरकार ने ये बड़ा फैसला लिया है कि दिल्ली-मेरठ एक्सप्रेसवे का टोल टैक्स फ्री कर दिया जाए। दोस्तों, मैं आपको बता दूं, इस पैंतीस दिन के अंतर्गत इस दिल्ली-मेरठ एक्सप्रेसवे पर पचपन लाख वाहनों का आगमन हुआ है, मतलब पचपन लाख वाहन इस पर दौड़े हैं। और जो मैं आपको बता दूं, टोल प्लाजा का जो कार्य है वो डासना के पास अभी फिलहाल कुछ परसेंट अभी होने के लिए फाइनल रह गया है, दो महीने इसमें अभी और लगेंगे। लेकिन मैं आपको बता दूं, इस दिल्ली-मेरठ एक्सप्रेसवे के बनने से मेरठ जिले का जो ट्रैफिक है वो सारा, सारा का सारा इस दिल्ली-मेरठ एक्सप्रेसवे पर ला आ गया है। और मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूं कि अगर आप दिल्ली मेरठ से दिल्ली और दिल्ली से मेरठ अगर आप आना चाहते हैं तो ओनली 45 मिनट के अंतर्गत आपका ये सफ़र आप तय कर पाएंगे। तो दोस्तों, ये बहुत बड़ी <coughs> अपडेट निकल कर आई है कि दिल्ली-मेरठ एक्सप्रेसवे पर मई जून तक कोई भी टोल टैक्स नहीं लिया जाएगा। आप इस इस एक्सप्रेसवे का आप लाभ उठा सकते हैं दो महीने तक। बीस दस परसेंट अभी इस एक्सप्रेसवे का कार्य निर्माण कंप्लीट होने के लिए रह चुका है। दो महीने में फाइनल होने के बाद में ही इतना जो कोरोना संकाल चल रहा है ये भी थोड़ा नॉर्मल हो जाएगा। इसमें भी लोगों को, जो लोग हैं, जो नागरिक हैं, उन्हें भी सुकून मिल जाएगा। इसी चीज़ को देखते हुए सरकार ने ये बहुत बड़ा फैसला लिया है। तो दोस्तों, इसी तरीके से हमारे साथ जुड़े रहिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत।